क्लासेस। आज मैं आपको whole wheat jaggery cake बनाना बता रही हूँ। ये बहुत tasty cake है। इसके स्पॉन्ज देखिए बहुत अच्छा है, बहुत healthy cake है ये, क्योंकि इसमें शुगर नहीं है, मैदा नहीं है। इसमें मैंने जो एक मेन इंग्रेडिएंट्स डाला है वो chia seeds डाला है, वो हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। तो आप इस cake को ज़रूर ट्राई करिएगा। इसका स्पॉन्ज देखिए, ये देखिए इसका स्पॉन्ज। इसके लिए हमें जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए, एक कप आटा है, बेकिंग पाउडर है, इसमें हम बेकिंग पाउडर यूज़ करेंगे, बेकिंग सोडा यूज़ नहीं करेंगे। ये मेरे पास हाफ कप गुड़ है जिसको मैंने ग्रेट कर लिया है। वन थर्ड हमारे पास ऑयल है, कुछ क्रेनबेरीज हैं मेरे पास, चॉप बादाम और पिस्ता है। थ्री टेबल स्पून हमारे पास मिल्क पाउडर है, टू थर्ड हमारे पास मिल्क है, टू टेबल स्पून बटर। इसमें मैं ये चिया सीड ऐड कर रही हूँ because मैं आपको ये बता रही हूँ आज कि हम विदाउट एग बना रहे हैं, तो ये चिया सीड हमारा एग का substitute है। आप मैं इसमें two tablespoon chia seed डालूँगी। ये बहुत हेल्दी है हमारे हेल्थ के लिए, आप इसको ज़रूर अपनी डाइट में शामिल करिए। ये चिया सीड का cake है, ये बहुत tasty cake बनेगा, आपको पता भी नहीं चलेगा, बहुत moist cake बनेगा, इसलिए टू टेबल स्पून हम इसमें चिया सीड ऐड करेंगे। सबसे पहले हम अपनी कढ़ाई को प्रीहीट होने के लिए रख देंगे। इसको मीडियम आंच पे आप दस मिनट के लिए ढक के रख दीजिए, ये प्रीहीट हो जाएगी हमारी। एक बोल लेंगे, उसमें ऑयल डालेंगे हम और इसमें साथ ही हम इसमें गुड़ ऐड कर देंगे। इसको हमें अच्छे से बीट करना है, इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए बिल्कुल। गुड़ की क्वांटिटी आप थोड़ी कम ज़्यादा कर सकते हैं because मीठा आप कैसा कर लेते हैं, बट स्वीट्स बहुत ज़्यादा मीठी नहीं अच्छी लगती हैं। इसको बहुत अच्छे से बीट करेंगे हम। इसमें हम अब आटा डालेंगे, मिल्क पाउडर ऐड करेंगे और टू टेबल स्पून हम इसमें बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे। हम इसमें बेकिंग सोडा यूज़ नहीं करेंगे, इसलिए बेकिंग पाउडर हम इसमें ज़्यादा डालेंगे और इसको हम अच्छे से सीव कर लेंगे।
इसको अच्छे से मिक्स करेंगे हम। इसमें हम चिया सीड ऐड कर देंगे, मिल्क ऐड कर देंगे हम अपना, प्लस हम इसमें बटर डाल देंगे। इनको अच्छे से हमें बीट करना है। इसकी कंसिस्टेंसी देखिए गाढ़ी है। इसमें थोड़ा सा हम milk, two tablespoon milk और ऐड कर देंगे। ये चिया सीड जो है ये फूलता है। इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, लम्स नहीं होने चाहिए। ये देखिए, इसमें हम अपनी थोड़े से नट्स डाल देंगे और प्लस थोड़ी सी क्रैनबेरीज डाल देंगे। बाकी हम इसमें ऊपर डालेंगे। ये देखिए, ये देखिए इसकी स्मूथ कंसिस्टेंसी हो गई है। टिन को हमें ग्रीस कर लेना है ओनली ऑयल से। ये हमने टिन को ग्रीस कर लिया है। अब हम इसको इसमें पोर कर देंगे। ये देखिए, अब हम इसको इसमें एक रिंग के ऊपर रख देंगे। रिंग नहीं हो तो आप किसी कटोरी के ऊपर रख दीजिए। इसको हम ढककर सेम आंच पर थर्टी थर्टी फाइव मिनट्स आप इसको चेक कर कर देखेंगे। आफ्टर थर्टी फाइव मिनट्स मैं आपको चेक करके बताती हूँ। आफ्टर थर्टी फाइव मिनट्स हमारा केक बन के रेडी है। ये मैं आपको चेक करके बताती हूँ। ये देखिए बिल्कुल क्लीन निकला है। अब ये ठंडा होने देंगे तब हम इसको डीमोल्ड करके दिखाएंगे आपको। इसके एजेस को हम ऐसे करेंगे चारों तरफ से और फिर इसको हम, ये देखिए कितना स्पॉन्ज आया है इसमें। इसको आप ऐसे करेंगे, देखिए मैं आपको चारों तरफ से दिखाती हूँ, इतना अच्छा स्पॉन्ज आया है इसमें। ये देखिए कलर बहुत अच्छा आया है। अब इसको मैं आपको कट करके दिखाती हूँ।
ये देखिए, ये बहुत healthy cake है, आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।